Dosto आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप PhonePe par customer care से बात कैसे कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, आप PhonePe par customer care से बात कर सकते हैं। दोस्तों आपको मैं यहाँ पे दिखाऊंगा PhonePe के अंदर। तो दोस्तों आप यहाँ पे देखेंगे, आपको यदि आपको PhonePe par customer care से बात करनी है तो यहाँ पर आप ऊपर जो यहाँ पर आपको प्रश्नवाचक चिन्ह दिख रहा है सर्किल के अंदर, उस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आप क्लिक करोगे दोस्तों तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे हम इसको हिंदी करके दिखा देता हूँ मैं आपको। तो हम हिंदी में क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे, आप यहाँ पर आपको यहाँ पे कहीं पे भी नहीं दिखेगा कि आप customer care से बात कर सकते हैं, यानी आपको कोई भी contact number या मैसेजिंग सुविधा यहाँ पे नहीं मिलेगी customer care से बात करने की, आप देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे आप customer care से बात कैसे करेंगे। आपको क्या करना है, PhonePe पर अकाउंट नहीं बनाया, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है Phonepe app की, जाइए डाउनलोड कर लीजिए, अकाउंट बना लीजिए। और दोस्तों video पसंद आए तो लाइक करके कमेंट बॉक्स में PhonePe लिख दीजिए और channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिए। दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में ये भी बता दीजिएगा मुझे कि आपके PhonePe पर आपको क्या प्रॉब्लम हो रही है। यदि वो प्रॉब्लम आपके साथ में हो रही है कोई भी प्रॉब्लम, तो कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा, मैं उसको सॉल्व कर दूंगा, यानी कि मैं video बना दूंगा या फिर आपको कमेंट में रिप्लाई कर दूंगा कि ऐसे कर रहा है आपको। अब दोस्तों customer care से बात करने के लिए PhonePe पर तो नहीं मिलेगा, आपको गूगल क्रोम ब्राउज़र पे जाना होगा। यहाँ पे जाने के बाद में आपको यहाँ पे सर्च करना है PhonePe। तो हम यहाँ पे PhonePe सर्च कर लेते हैं। PhonePe सर्च करने के बाद में इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। दोस्तों यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे तो आपको Phonepe app की लिंक मिलेगी, यानी प्ले स्टोर पर जाओगे यदि आप इसको यहाँ पे क्लिक करोगे। सेकंड नंबर की वेबसाइट है PhonePe UPI payment investment insurance recharge DTH and more. तो हम इस पर सेकंड नंबर की वेबसाइट पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में आपको इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। हम इसको स्क्रॉल करेंगे दोस्तों और स्क्रॉल करके सबसे नीचे चले जाएंगे। यहाँ पे जाने के बाद में आपको यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे कॉन्टैक्ट अस का ऑप्शन दिखेगा आपको, इस पर आपको क्लिक करना है। हम इस पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद में फिर हम नीचे इसको स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल यहाँ पे कर देंगे दोस्तों। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देखेंगे आपको कॉन्टैक्ट अस का ऑप्शन दिखेगा, ये आप देख सकते हैं। तो हम इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको PhonePe के customer care के मोबाइल नंबर यहाँ पे मिल जाएंगे। तो आप PhonePe customer care से बात कर सकते हैं इस मोबाइल नंबर पे क्लिक करके। यहाँ पे आप इस नंबर पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पे यानी कि इस नंबर को कॉपी करके डायल पैड में डायल कीजिएगा, आप बात कर सकते हैं। ये तो हुआ दोस्तों यहाँ पे कांटेक्ट करके, कॉलिंग करके। अब यदि आप मैसेज करना चाहते हैं तो नीचे आप देखेंगे यहाँ आपको सेंड ए मैसेज का ऑप्शन दिखेगा। स्क्रॉल करो, नीचे सेंड ए मैसेज का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप इसको मैसेज कर सकते हैं customer care को।